दोस्तों, आपको जो नीचे प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है उसको क्लिक करने के बाद आपको तरह तरह की डिज़ाइन दिखाई देगी। हाय एवरीवन, एक नए वीडियो के साथ आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि आज का वीडियो किस टॉपिक के ऊपर है। लेकिन उससे पहले आपको कुछ बताना चाहूँगा कि जो चैनल का लोगो होता है वह हमारे लिए कितना मैटर करता है। दोस्तों, चैनल का लोगो होना बहुत ही ज़रूरी है। इससे क्या होता है, जैसे आप नए नए वीडियो डालते जाओगे, मान लीजिए कभी कोई नया व्यूअर आपके चैनल पर आया, उसने आपका वीडियो देखा, उसके बाद जब आप नेक्स्ट वीडियो अपलोड करोगे तब वह सजेशन में जाएगा तो आपके चैनल के लोगों को देखकर पहचान जाएगा कि इस बंदे का वीडियो तो मैंने पहले भी देखा है। तो दोस्तों, आप लोगों ने भी कोई नया चैनल बनाया है या पहले से ही कोई चैनल है और आपने आज तक तो कोई अच्छा प्रोफेशनल लोगो नहीं लगाया है, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि आज इस वीडियो में बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊंगा कि चैनल का लोगो कैसे बनाते हैं और उस लोगो को आप हमेशा के लिए रख सकते हो, क्योंकि वह आपकी पहचान बन जाता है। दोस्तों, लोगो बनाने के लिए आपके पास एक एप्लीकेशन का होना ज़रूरी है और वह एप्लीकेशन है कैनवा। दोस्तों, ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर में मिल जाएगा और नहीं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां जाके भी डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने कैनवा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस एप्लीकेशन द्वारा आप केवल लोगो नहीं, बहुत कुछ बना सकते हो। वाइट बोर्ड बना सकते हो, यूट्यूब थंबनेल बना सकते हो, यूट्यूब बैनर बना सकते हो, इंस्टाग्राम स्टोरी क्रिएट कर सकते हो, बहुत कुछ बना सकते हो। तो हमारे को चैनल का लोगो बनाना है तो आपको यहाँ पर नीचे लोगो का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप उस लोगो के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ देर बाद में ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आप इस तरह से नीचे स्क्रॉल करते जाओगे, आपको बहुत सारी डिज़ाइन नज़र आएगी। आप यहाँ से name logo, business logo, circle logo, brand logo, company logo, fashion logo, बहुत सारे लोगो बना सकते हो। ब्यूटी और गेम से रिलेटिव लोगो भी आप बना सकते हो। लेकिन हमारे को नेम से रिलेटिव लोगो बनाना है तो हम जो नेम लोगो लिखा है उस पर क्लिक कर देते हैं और आपके सामने नेम से रिलेटिव बहुत सारी डिज़ाइन नज़र आएगी। आप उनमें से किसी की भी चॉइस कर सकते हो।
तो दोस्तों आपको यहाँ पर तरह तरह की डिज़ाइन नज़र आ रही है, आप इनमें से कोई भी डिज़ाइन सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ जो एम और के वाली डिज़ाइन दिख रही है वह मेरे को अच्छी लग रही है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और ये जो बैकग्राउंड कलर है वो ब्लैक है, थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा, तो इसको भी चेंज कर लेते हैं। आप जो बैकग्राउंड है उस पर क्लिक करिए, आपको नीचे बहुत सारे कलर दिख जाएंगे, तो आप उनमें से कोई भी कलर चूज़ कर सकते हो। तो मेरे को ब्लू कलर अच्छा लगा तो मैं इसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मेरे चैनल का नाम है Technical Burdak, शॉर्टकट में नाम हुआ टी और बी, तो इनको भी चेंज कर लेते हैं। आप जैसे ही एम पे क्लिक करोगे तो नीचे आपको एडिट का ऑप्शन दिखेगा, उसको क्लिक कर दीजिए तो क्लिप बोर्ड सामने आ जाएगा, उसमें से आप चुन सकते हो। एम की जगह टी को चुन लेता हूँ और के की जगह बी को चुन लेता हूँ। जो टी अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको एक स्क्वायर नज़र आएगा, उसको आप वहाँ से छोटा बड़ा भी कर सकते हो। आपको जैसा अच्छा लगे उस हिसाब से आप इनको छोटा बड़ा डिज़ाइन दे सकते हो, एक को बड़ा कर सकते हो, एक को छोटा भी रख सकते हो। इनके ऊपर में जो दो ऊपर और नीचे बॉर्डर जैसी लाइनें दिखाई दे रही है वह अच्छी नहीं लग रही है, तो इसलिए मैं इनको डिलीट कर देता हूँ। जो अल्फ़ाबेट टी और बी है इनका फ़ॉन्ट अच्छा नहीं लग रहा, तो आप नीचे जाके इनका फ़ॉन्ट चूज़ सकते हो। आप जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आपको नीचे फ़ॉन्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ आपको बहुत सारे फ़ॉन्ट नज़र आ रहे होंगे, आप इनमें से कोई सा भी चूज़ कर सकते हो। मेरे को सिंपल वाला ही चाहिए फ़ॉन्ट, तो मैं इस सिंपल वाले को चूज़ कर लेता हूँ। और दूसरे अल्फ़ाबेट है उसमें देखता हूँ कौन सा बेस्ट रहता है। दोस्तों मेरे हिसाब से इसमें भी सिंपल ही फ़ॉन्ट रहने देता हूँ, क्योंकि दोनों नज़दीक आ जाएगा तो देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। टी अल्फ़ाबेट थोड़ा झुका हुआ है तो अच्छा नहीं लग रहा, तो नॉर्मल ही बेस्ट है। अब आप इसे क्लिक करके ऊपर नीचे सेट कर सकते हो। तो इस तरह से मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, बी की साइज़ का कर लेता हूँ, क्योंकि देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। आप चाहो तो इसको आड़ा टेढ़ा भी कर सकते हो, आपकी मनपसंद की डिज़ाइन कोई भी दे सकते हो। मैं यही रख लेता हूँ, ये बेस्ट है। मैं इसमें थोड़ा और डिज़ाइन देने की कोशिश करता हूँ। आपको नीचे प्लस का चिन्ह दिखाई दे रहा होगा, आप उसको क्लिक करिए। मैं इसमें सर्कल का डिज़ाइन देना चाहता हूँ, इसलिए सर्कल पे क्लिक करिए। अब आपको यहाँ सर्कल की भी बहुत सारी डिज़ाइन दिखाई दे रही होगी, आप कोई भी चूज सकते हो, मैं ये चुन लेता हूँ। अब आप इसको ऊपर नीचे छोटा बड़ा करके सही डिज़ाइन दे सकते हो। तो मैं इनके चारों ओर लगा देता हूँ, क्योंकि देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा।
अब आप यहाँ इसका कलर चेंज कर सकते हो, क्योंकि ब्लैक कलर अच्छा नहीं दिखाई दे रहा, तो मैं यहाँ पर कलर येलो को चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों, आपको जो नीचे प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है उसको क्लिक करने के बाद आपको तरह तरह की डिज़ाइन दिखाई देगी। नीचे जो एलिमेंट का ऑप्शन है उस पर क्लिक करने से विभिन्न प्रकार की डिज़ाइन आ जाएगी। इनमें से आप कोई भी चूज़ करके अपने लोगो में लगा सकते हो। और लोगो ही नहीं, आप कोई बैनर या पोस्टर बनाना चाहो तो उसमें भी आप लगा सकते हो। मैं चाहता हूँ मेरे लोगों की थोड़ी सी डिज़ाइन और अच्छी बना देता हूँ, उसमें एक सर्कल और लगा देता हूँ। तो आप नीचे जाके वहाँ से एलिमेंट से सर्कल चुन सकते हो। और मैं इस सर्कल को इसी सर्कल जो पहले वाला सर्कल है उसी के अंदर लगा देता हूँ, क्योंकि उसे अच्छा लगेगा और कलर भी अच्छा वाला सेट कर देता हूँ। तो मैं इस बैंगनी कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, थोड़ा अच्छा लग रहा है। मैं चाहता हूँ यहाँ चैनल का फुल नाम भी शो करे तो अच्छा रहेगा। तो आप प्लस के आइकन को क्लिक करिए तो आपको यहाँ टेक्स्ट दिखाई दे रहा है ऑप्शन, उसको क्लिक कर दीजिए। जो यहाँ एड ए टेक्स्ट बॉक्स लिखा है उसको क्लिक कर दीजिए और अपने चैनल का नाम लगा दीजिए। तो मैं यहाँ लगा देता हूँ Technical Burdak. अब मैं इसे थोड़ा सा छोटा करके टी और बी के नीचे सेट कर देता हूँ। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं थोड़ा इसका कलर चेंज कर देता हूँ, क्योंकि कलर थोड़ा अच्छा लगेगा। यहाँ से मैं कलर ग्रीन वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि ग्रीन थोड़ा अच्छा लग रहा है। दोस्तों, हमारा लोगो बन गया है, इसे डाउनलोड करते हैं। ऊपर जो डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है उसको क्लिक कर दीजिए। यहाँ आपको दिख रहा होगा प्रिपेयरिंग योर डिज़ाइन. इसको डाउनलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अगर आपका नेट फास्ट होगा तो ये जल्दी डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों, आप भी इस तरह से अपना चैनल का लोगो बना सकते हो, क्योंकि लोगो ही चैनल की पहचान होती है। तो देखिए इस तरह से मेरा लोगो डाउनलोड हो गया है। अब इसे मैं चैनल पे लगा सकता हूँ। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you. जय हिंद।